हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे हिमाचल प्रदेश जीके से related important question answer. So first one here is Lahaul Spiti में स्थित चंद्रताल झील की औसत ऊंचाई कितनी है? यह है चार हज़ार दो सौ सत्तर मीटर। नेक्स्ट वन, मणि महेश झील किस जिले में स्थित है? चंबा जिले में। रेणुका झील किस जिले में स्थित है? सिरमौर जिला। बयालीस किलोमीटर लंबी पौंग झील जो व्यास के ऊपर जिला कांगड़ा में बनाई गई है, उसे किस और नाम से जाना जाता है? Maharana Pratap Sagar. Next one is Rewalsar झील किस जिले में स्थित है? यह है मंडी जिले में। नेक्स्ट, सूरजताल और चंद्रताल झील किस जिले में स्थित है? लाहौल स्पीति। Then Parashar झील कहाँ पर स्थित है? मंडी जिला में स्थित है। हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद सागर की लंबाई क्या है? साठ मील। रेणुका झील का संबंध किससे है? परशुराम से है। हिमाचल प्रदेश की कौन सी झील सात झीलों का समूह है? यह है लामा झील चंबा। रोहनू तहसील की चंद्रनाहन झील से कौन सी नदी का उद्गम होता है? इसे होता है पब्बर नदी का उद्गम। नेक्स्ट, गडासरू झील किस जिले में स्थित है? चंबा जिले में है। डल झील कहाँ स्थित है? धर्मशाला कांगड़ा। पौंग झील के बनने से कौन सा स्थान डूबा? देहरा गोपीपुर। परशुराम ताल कहाँ पर स्थित है? यह है रेणुका में। चंद्रनाहन झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? शिमला जिले में। गोविंद सागर झील किसके नाम पर है? गुरु गोविंद सिंह के नाम पर। नेक्स्ट, चंद्रताल झील किस दर्रे के निकट स्थित है? यह है बारालाचा दर्रे के निकट। नेक्स्ट वन is Himachal Pradesh की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद सागर का क्षेत्रफल कितना है? 168 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश की किस झील में पद्म संभव और तारा की आत्माएं टिब्बों के रूप में तैरती है? रिवालसर झील मंडी। नेक्स्ट, युनाम सी झील कहाँ है? यह है लाहौल घाटी में। धनखड़ झील किस जिले में स्थित है? लाहौल स्पीति जिले में। के then next है भागसुनाग झरना कहाँ पर स्थित है? धर्मशाला। वशिष्ठ गर्म पानी का चश्मा कहाँ स्थित है? कुल्लू जिले में। तत्ता पानी गर्म पानी का झरना किस जिले में स्थित है? मंडी। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा गर्म जल स्रोत कौन सा है? मणिकरण कुल्लू। वशिष्ठ गर्म झरना किस जिले में स्थित है? यह है कुल्लू जिले में। हिमाचल प्रदेश में कौन सा स्थान गर्म पानी के स्रोतों के लिए प्रसिद्ध है? तत्ता पानी। बड़ी संख्या में पथरीले झरने कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं चंबा में। तत्ता पानी मंडी जिले के किस हिस्से में स्थित है? यह है करसोग। वह स्थान जहाँ चंद्रा और भागा नदियों का संगम होता है और चिनाब नदी का निर्माण होता है, यह है तांडी लाहौल स्पीति।